नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel viral Hindi news में स्वागत है। दोस्तों, indvseng 2nd ODI live colon चहल ने दिलाई भारत को 6वीं सफलता, मोइन अली का लिया विकेट। लॉर्ड्स, भारत और इंग्लैंड के बीच चल रही वनडे सीरीज का दूसरा मैच में इंग्लैंड के बल्लेबाज बड़ा स्कोर बनाने की पुरजोर कोशिश में लगे हैं। 45 ओवर के तक जो रूट और डेविड विली ने इंग्लैंड का सेकरो दो सौ चौंसठ रन कर दिया। जो रूट अपने शतक के करीब पहुंचकर 98 रन बना चुके थे, वहीं डेविड विली 9 रन बना चुके थे। 33 ओवर में 200 रन पूरे करने के बाद विकेट गिरने का सिलसिला शुरू हुआ, जिसकी वजह से इंग्लैंड की रनों की गति में जरूर लगाम लगा दी। फूलल सतोप। दोस्तों, 42 ओवर में जब इंग्लैंड का स्कोर दो सौ उनतालीस रन हो गया था, तब यजुवेंद्र चहल ने मोइन अली का विकेट लेकर इंग्लैंड का छठा विकेट ले लिया। दूसरे छोर पर जरूर 82 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद थे। पिछले मैच में टीम इंडिया के लिए खतरनाक बने जोस बटलर इस बार ज्यादा देर टिक नहीं सके और केवल सात ही गेंद खेल 4 रन बनाकर उमेश यादव की गेंद पर विकेट के पीछे धोनी को कैच दे बैठे। बटलर के आउट होने के बाद इंग्लैंड का स्कोर 37वें ओवर में ही 5 विकेट पर 215 था। क्रीज के दूसरे छोर पर जो रूट 71 रन बनाकर खेल रहे थे। दोस्तों, इंग्लैंड के कप्तान इयोन मोर्गन और जो रूट के अर्धशतकों के दम पर 33 ओवर में ही इंग्लैंड का स्कोर 200 रन कर दिया। इस समय क्रीज पर जो रूट के साथ बेन स्टोक्स मौजूद थे। रूट ने 69 गेंदों पर 60 रन और स्टोक्स 6 गेंदों पर 4 रन ही बनाकर खेल रहे थे। लेकिन 34वें ओवर में ही हार्दिक पांड्या ने भारत को एक और सफलता दिला दी और बेन स्टोक्स को विकेटकीपर एम एस धोनी के हाथों कैच आउट करा दिया। स्टोक्स केवल 5 रन ही बना सके। दोस्तों, इयोन मोर्गन और जो रूट ने इंग्लैंड की पारी को संभालते हुए टीम का स्कोर 30 ओवर में 185 रन कर दिया, लेकिन अपना अर्धशतक पूरा करते ही वे कुलदीप यादव का शिकार हो गए। मोर्गन ने तेजी से बल्लेबाजी करते हुए 51 गेंदों पर 53 रन बनाए। क्रीज पर अब जो रूट का साथ देने बेन स्टोक्स आए। इंग्लैंड का स्कोर 25 ओवर से पहले ही 150 रनों के पार हो गया। 25 ओवर तक जो रूट 41 रन और मोर्गन 29 रन बनाकर खेल रहे थे। जो रूट ने 29वें ओवर में ही अपने करियर का 29वां अर्धशतक लगाया। रूट ने 56 गेंदों पर अपने 50 रन पूरे किए। दोस्तों, पहले 10 ओवरों में पिछले मैच की तरह ही ठोस शुरुआत के बाद कुलदीप यादव के 2 विकेट से जरूर इंग्लैंड की पिछली कहानी दोहराती दिखाई दे रही थी, लेकिन जो रूट और कप्तान इयोन मोर्गन ने इंग्लैंड की पारी को कुछ हद तक संभाल लिया था। 20 ओवर तक इंग्लैंड ने 121 रन बना लिए थे।
कप्तान मोर्गन 17 गेंदों पर 18 रन बनाकर खेल रहे थे। वहीं जो रूट तीस गेंदों पर 24 बनाकर खेल रहे थे। 15 ओवर के बाद इंग्लैंड का स्कोर दो विकेट के नुकसान पर 88 रन हो चुका था। जो रूट 13 गेंदों पर 88 रन बना चुके थे। वहीं कप्तान इयोन मोर्गन केवल एक रन बनाकर खेल रहे थे। डॉट। पहले कुछ ओवर में यह मैच काफी कुछ पहले मैच जैसा ही चला। इंग्लैंड ने पहले मैच के पहले 10 ओवर में इकहत्तर रन बनाए थे तो दूसरे मैच में भी इंग्लैंड ने उनहत्तर रन बनाए थे। दोनों ही मैचों में पहले 10 ओवर में कोई विकेट नहीं गिरा। इसके बाद ग्यारहवें ओवर में पहले ही मैच की तरह कुलदीप यादव ने अपने पहले ही ओवर में भारत को सफलता दिलाई और जॉनी बेयरस्टो को बोल्ड आउट कर दिया। इसके बाद अपने तीसरे ओवर में कुलदीप ने जेसन रॉय को 40 के निजी स्कोर पर डीप मिड विकेट पर उमेश यादव के हाथों कैच आउट करा दिया। दोस्तों, मैं आप तक नई नई वीडियो पहुंचाता रहूं, इसके लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.